atmanirbhar bharat का मकसद और आपके बेहतर भविष्य की कामना के साथ Institute for Industrial Development I I D हर बार की तरह फिर से आपके लिए लेकर आया है एक ऐसी जानकारी जो निश्चित तौर पर आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। हमारा उद्देश्य है कि आप अपनी जिंदगी में सफलता प्राप्त करें और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हम पूरी तत्परता से आपके लिए समर्पित हैं। आपको सफल बनाने की हमारी कोशिशें आप तक लगातार पहुंचती रहें। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि हर जानकारी और अपडेट आपको तुरंत मिल सके और आप उस जानकारी का लाभ उठा सकें। भारत एक ऐसा देश है जहां प्राचीन काल से ही गाय का हमारी संस्कृति में एक महत्वपूर्ण और आदरणीय स्थान रहा है। गौ माता या गौधन एक धरोहर है जिसके द्वारा प्राप्त दूध और गोबर न सिर्फ सांस्कृतिक दृष्टि से बल्कि विज्ञान के धरातल पर भी विशेष महत्व रखते हैं। हम सभी जानते हैं कि गाय से प्राप्त दूध स्वास्थ्य के लिए कितना लाभदायक है और गोबर के एंटीबैक्टीरियल होने की वजह से उसका इस्तेमाल जमीन और दीवारों को लेपने और सफाई आदि में किया जाता है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे गाय के गोबर से बनाए जा सकने वाले एक ऐसे उत्पाद के बारे में जो पूरी तरह से प्राकृतिक है जी, जिसके कारण हम न सिर्फ व्यवसाय में मुनाफा कमा सकते हैं बल्कि पर्यावरण का भी संरक्षण कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं गाय के गोबर द्वारा निर्मित प्राकृतिक पेंट की, जिसमें अब व्यवसाय के रूप में असीमित संभावनाएं नजर आ रही हैं।
स्वदेशी तकनीक और संसाधन के बल पर निर्मित इस विशुद्ध भारतीय उत्पाद का प्रयोग न केवल हमारे atmanirbhar bharat के लक्ष्य को पूरा करने में सहायक होगा, बल्कि भारत की आर्थिक और सामाजिक प्रगति का कारण बनकर राष्ट्रीय प्रेम का प्रतीक भी बनेगा। और देश के सबसे बड़े ब्रांड Khadi India के कारण इस प्राकृतिक पेंट की स्वीकार्यता भी समाज के सभी वर्गों में तेजी से बढ़ेगी। इतने सारे गुणों और लाभ के खजाने गोबर का बेहतर इस्तेमाल करने के लिए खादी ग्राम उद्योग आयोग ने प्रधानमंत्री के atmanirbhar bharat abhiyan के अंतर्गत गाय के गोबर द्वारा निर्मित प्राकृतिक पेंट के निर्माण को आगे बढ़ाने का निश्चय किया है। खादी ग्राम उद्योग आयोग एवं सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय भारत सरकार का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण इलाकों में खादी एवं ग्राम उद्योग की स्थापना करना, विकास की योजना बनाना और ग्रामीण जीवन को समृद्धशाली बनाना। के वी आई सी का ये प्रयास है कि गाय के गोबर का प्रयोग करके विभिन्न लघु उद्योगों को बढ़ावा दिया जा सके। कुमारप्पा राष्ट्रीय हाथ कागज संस्थान जयपुर इस काम में पूरी तरह से समर्पित है। यहाँ के वैज्ञानिकों ने गाय के गोबर से पेंट बनाने में सफलता प्राप्त की है और इस व्यवसाय की सफलता का उदाहरण प्रस्तुत किया है। इसके अतिरिक्त गाय के गोबर से बने कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स और गाय के गोबर से बने कागज का भी यहाँ निर्माण होता है। गाय के गोबर के एंटीबैक्टीरियल होने की वजह से भारत जैसे देश में गोबर से बने पेंट के सफल होने की अपार संभावनाएं हैं। प्राकृतिक रूप से बने इस पेंट को Organic Vedic Paint का नाम दिया गया है। रॉ मटेरियल्स। इस पेंट को बनाने के लिए गाय के गोबर के साथ पिगमेंट कलर, थिकनर, बाइंडर और अन्य एडिटिव्स का इस्तेमाल किया जाता है। प्रोसेस। सबसे पहले Cow Dung यानी गाय के गोबर की बारीक रिफाइनिंग की जाती है, जिसके बाद इस रिफाइंड लिक्विड का तकरीबन चालीस प्रतिशत ड्रम में भर दिया जाता है।
रिफाइनिंग के बाद इस तरह का ये हमारा ये प्रोडक्ट हाथ में आएगा। इस प्रोडक्ट को हम इस बड़े वाले ड्रम में पूरा फिल कर देंगे अप्रॉक्सीमेटली चालीस परसेंट तक। ठीक। उसके बाद ये वाइट कलर का बाइंडर, ये जो है बाइंडर, इसे हम डालेंगे इसके अंदर। फिर इसमें टाइटेनियम डाइऑक्साइड, कैल्शियम कार्बोनेट सारा इसके अंदर फिल कर देंगे और इसे एजिटेट करेंगे। एजिटेट करने के बाद इसमें थोड़ा सा एक थिकनर डालेंगे जिससे ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। गाढ़ा होने के बाद जो भी पिगमेंट कलर है वो इसमें हम डाल देंगे। ये हमारा काउ पेंट तैयार हो गया।
तो जैसा कि आपने देखा, Organic Vedic Paint आपके लिए और समाज के लिए, पर्यावरण के लिए कितना लाभदायक है। तो अगर आप भी प्राकृतिक रूप से बने उत्पाद का व्यवसाय करना चाहते हैं तो यकीनन Organic Vedic Paint आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। इस व्यवसाय से जुड़ी हुई सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए जुड़िए Institute for Industrial Development and Incubator with M S M E Government of India और K N H P I से, जहां आपको हर तरह की सहायता मिलेगी और आपके हर सवाल का सही जवाब मिलेगा। इसके साथ ही आई I D से आपको मिलेगी project reports, industrial documentaries, professional episodes, creative business ideas, business guidelines, webinars और आपकी हर समस्या का समाधान। उम्मीद है हमारी ये कोशिशें आपकी सफलता में सहायक सिद्ध होंगी। जुड़िए आई I D से और पाइए सफलता का रास्ता। कॉन्टैक्ट करें M S M E helpline number पर seven four zero eight seven three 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 three, seven six zero seven six five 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 five, जो आपकी सेवा में हमेशा तत्पर है।